आपको बताते हैं कि किस राशी के लोग बन सकते हैं एक दूसरे के पॉफेक्ट पार्टनर और किस से विगर जाता है रिष्टा आप देख रहे हैं मेरे साथ वैदिक टीवी स्वागत है आपका राधे राधे और मैं हूँ मेखा जोतिश कहता है कि विपरीत या फिर शत्रू राशी के जातक से शादी होने पर आपकी शादी शुदर जिंदगी खराब हो सकती है लड़ाई जगडे बने रहेंगे इसलिए शादी से पहले राशीयों का मिलान किया जाता है जिससे की जीवन साथी एक दूसरे के साथ हबीते हाला कि आजकर बदलते परिवेश की वज़े से लोगों में सहनशीर्ता की कमी की वज़े से राशीयों के हिसाब से की गई शादियां भी खराब हो जाते हैं लेकिन फिर भी भारती ये विवाहिक मानता हैं जिने हम मानते हैं शादी विवा को लेकर अक्सर बड़े बुजर्ग ये कहते हैं और फिल्मों में भी हमने देखा है कि जोडियां उपर बनती हैं बस धर्ती पर तो इन्हें मिलना होता है साथी जिस व्यक्ति के साथ आपका विवा होना तैह होता है उससे आपका रिष्टा केवल इस जन्म का नहीं बलकि साथ जन्म के लिए हो जा जातक से शादी कर ली है तो आपका विवाहिक जीवन बरबाद होगा तो आज हम आपको बताते हैं कौन सी वो राशिया हैं जो एक दूसरे के लिए परफेक्ट है यानि इस राशी के जातक उस राशी के जातक से बेजह जाक शादी कर सकते हैं मेश राशी मेश राशी वालों आप अपने लिए तुला राशी वाले जीवन साथी की तलाश करें वरिश राशी वरिशब राशी वालों के लिए सबसे लखी वरिश्चिक यानि की स्कॉर्पियन राशी मानी जाती है मिधुन राशी के जातकों को वरिशब तुला और सिं न चाहिए कर्ग की बात करें तो जोतिश कहता है कि कर्ग राशी के लिए सिंग मेश और धनू राशी के जीवन साथी बेस्ट रहते हैं बात करते हैं सिंग राशी की सिंग राशी वालों आपको कर्ग मेश व्रिश्चिक धनू और मीन राशी वालों को अपना पार्टनर बना रहता है तुला राशी वालो आप अपने लिए मेश, मिथुन, कन्या और मकर राशी को चुन सकते हैं व्रिश्चिक राशी ये राशी तो वैसे भी खतरनाक होती है और इनके खतरे को व्रिशब, धनू और मीन राशी वाला ही जहल सकता है धनू राशी धनू वालो को सिंग औ और मेश राशी वाले पार्टनर चुनने चाहिए मकर राशी करक तुला और व्रिशब राशी के जा तक मकर राशी के लिए बेस्ट रहते हैं कुम व्रिशब राशी और सिंग राशी का पार्टनर आपके लिए बेहद सटीक और बेस्ट रहेगा मीन वालों आपके लिए मेश और विश्चक राशी के पार्टनर भेतर होते हैं तो अगर आप अभी अपनी शादी का प्लान बना रहे हैं तो शादी से पहले आप एक बार अपनी राशी जरूर मिलवा लेना कई ऐसा ना हो बाद में लेने के देने पड़ जाए ये जानकारी आप तक विभिन आले को विभिन मानने ताउं द्वारा पहुंच रहे गई है वीडियो में जो भी बाते आप किस सामने रखी गई है उनमें कितनी सचाई है इस बात की पुष्टी वैदिक टीवी बिल्कुल नहीं करता अभी के लिए वैदिक टीवी में इतना ही राधे राधे